ओके, तो आईकू ने अपने नाइन सीरीज़ लॉन्च कर दिए हैं, iQOO 9, iQOO 9 Pro और iQOO 9 SE। अब देखो iQOO 9 और 9 Pro के तो सारे वीडियोस आपको मिल ही गए अनबॉक्सिंग वगैरह, लेकिन लगता है 9 SE बाद में प्लान हुआ या कुछ भी तो उसके रिव्यूज़ वगैरह नहीं आ रहे हैं। मेरे हिसाब से एक छोटी सी बस मुझे डिसअपॉइंटमेंट हुई कि मुझे लगा ऐसी है तो आईफोन की तरह कोई छोटा फ़ोन आएगा, कोई छोटा और अच्छा फ़ोन आता तो वेट होती है उसकी। लेकिन खैर ये भी सही है, Flagship killer तो नहीं बोल सकते क्योंकि वो iQOO 9 मोस्ट प्रॉब्ली है, लेकिन ये भी सही है, लगभग उसका 75% हिस्सा है। तो अगर वो नहीं है तो क्या है, एक अब डिटेल में देखते हैं। डिज़ाइन इसकी बेसिक डिज़ाइन है, कुछ बहुत स्पेशल नहीं है, iQOO 7 जैसा ही दिखता है। और जो बैक के दोनों फिनिश हैं, रेनबो और ब्लैक, वो दोनों वीवो T1 के जैसे हैं, ठीक है। तो कलर्स में वही है, ब्लैक और रेनबो। और इसका ब्लैक और रेनबो मैंने लिख दिया, लेकिन इसका बहुत कुछ अजीब अजीब नाम है, सनसेट सनराइज टाइप कुछ कुछ, ठीक है। अब थिकनेस की बात कर लें या थिननेस की बात कर लें तो 8.39 mm है, तो ठीक है, सब 8.4 mm रखा है तो पतला कह सकते हैं। वेट 197 ग्राम है तो ये पतला नहीं हुआ। और फिर स्क्रीन साइज़ को देखते हैं कि यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ी, मतलब पर्सनली आपके लिए अच्छा हो सकता है क्योंकि आपको गेम खेलने के लिए बड़े स्क्रीन चाहिए, मल्टीमीडिया के लिए बड़ा स्क्रीन चाहिए। तो खैर 6.62 inch full H D plus AMOLED display मिल जाएगी, जिसपे कि 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है और टच सैम्पलिंग रेट इस बार 300 हर्ट्ज़ है। मतलब नॉर्मली आपने जो भी मिड रेंज के फ़ोन्स आ रहे हैं, रियलमी वगैरह का लॉन्च आया, रेडमी का लॉन्च आया, सब में 240 हर्ट्ज़ था, तो इसमें 300 हर्ट्ज़ है, तो आपको और बेटर टच रिस्पॉन्स मिलेगा, गेमिंग में हेल्प होगी, ठीक है। इसके बाद ये कुछ 1000 हर्ट्ज़ का इंस्टेंट टच करके कुछ बोल रहे थे, तो मेरी कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आया, लेकिन खैर ये है। और 1300 निट्स की पीक ब्राइटनेस आपको मिलेगी। पीक ब्राइटनेस बोले तो हाईएस्ट पॉइंट पे, मतलब ये इसका मैक्सिमम लिमिट है, ये वहाँ तक पहुँच सकती है, थियोरेटिकली पहुँचती भी होगी उनके लैब टेस्टिंग कंडीशंस में। प्रोसेसर की बात कर लेते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि उसी से फ़ोन चलता है बेसिकली। तो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट मिल जाएगा जो कि फाइव जी प्रोसेसर है। ट्रिपल एट हाँ ठीक है, पिछले साल का है और हीटिंग इश्यूज वगैरह थे और उसके बाद प्लस प्लस वेरिएंट आया है जो भी, लेकिन खैर अब आपको ये प्राइस के हिसाब से तो सही है, आपको ट्रिपल एट मिल रहा है, ठीक है। फाइव नैनोमीटर की प्रोसेस पे है और एंटूटू का स्कोर इसका सात लाख तीस हज़ार यानी सेवन लाख थर्टी थाउजेंड के ऊपर ऊपर ही आता है। गीक बेंच का स्कोर भी मैंने मेंशन कर दिया क्योंकि वहीं पे मेंशन था तो लिख लिया है। 1133 सिंगल कोर में और 3784 मल्टी स्कोर, मल्टी कोर में स्कोर था।
अब आते हैं बैटरी पे। 4500 हंड्रेड एम एच की बैटरी है, या हो सकता है कि आपको लगे कि 5000 एम एच होनी चाहिए थी या जो भी, लेकिन ठीक है 4500 एम एच भी आपको लगभग पूरा दिन दे देगी, और अगर नहीं भी देगी तो चार्जिंग पे आते हैं। 66 वॉट की फ्लैश चार्ज है, तो उससे आप जल्दी से टॉप अप कर पाओगे। टाइप सी है, टाइप सी और 66 वॉट का जो चार्जर है वो भी इन द बॉक्स आपको मिल जाएगा, तो वो परेशान होने की बात नहीं। अब आते हैं कैमरा पे, और कैमरा को ध्यान से समझना, ये इसका एक बहुत मेन फीचर है, इसलिए जो थर्टी थाउजेंड या उस रेंज का प्राइस है वो थोड़ा सा जस्टिफाई होता है। ट्रिपल कैमरा आपको मिलेगा रियर में, लेकिन क्वाड फंक्शन है। क्वाड फंक्शन क्या है कि तीन ही कैमरा जो है वो चार फंक्शन को ये करेंगे, मतलब एक कैमरा जो है वो दो फंक्शन को कवर करेगा, उसके बारे में लिखा है वो अभी आपको पता चल जाएगा। जो 48 प्लस थर्टीन प्लस टू का कॉम्बो है, जो मेन कैम है वो है 48 मेगापिक्सल का ऑप्टिकली इमेज, मतलब ऑप्टिकली स्टेबलाइज्ड OIS Sony का I M X five ninety eight sensor camera, ठीक है। 13 मेगापिक्सल का वाइड एंगल आपको मिल जाएगा, और यही कैमरा जो है ये आपको दो काम करके देता है। सबसे पहला काम तो ये अपना काम करता है वाइड एंगल का, 120 डिग्री का आपको फील्ड ऑफ व्यू मिलता है, और मैक्रो जो है ये 2.5 सेंटीमीटर तक का के पास से मैक्रो फोटो उठा सकता है। दो मेगापिक्सल का मोनोक्रोम कैम मिलेगा। अब ठीक है, मोनोक्रोम बीच में एक दो बार आया था, खैर आप मेन कैमरा से फ़ोटो लेके उसको क्यों नहीं फ़िल्टर लगा दोगे, जो भी इसका अलग अलग फंक्शन होता होगा। मेरे किसी फ़ोन में कभी मोनोक्रोम क्रोम कैम नहीं था, मैंने कभी टेस्ट नहीं किया है, तो आपकी अपनी चॉइस हो सकती है। फ्रंट में आपको पंच होल के अंदर मिल जाएगा 16 मेगापिक्सल का एक कैमरा। और वीडियो ये मेंशन तो नहीं थी, लेकिन क्योंकि इसके स्पेक्स जो हैं वो आईकू का एक और फ़ोन आया था नियो फाइव एस करके पिछले साल, उससे बहुत मिलता जुलता है, तो उसमें वीडियो को लेके बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी थी, क्योंकि जो फ्रंट कैम है वो इतना, मतलब ये अपर मिड रेंज हो गया ना, अगर रियलमी के बीस पच्चीस हज़ार के फ़ोन को आप मिड रेंज मान रहे हो तो ये तीस हज़ार के अराउंड है, तो अपर मिड रेंज, तो अपर मिड रेंज में भी ये सिर्फ फुल एच डी तक का वीडियो रिकॉर्ड करके देता है आपको फ्रंट कैम से। तो आप ब्लॉग व्लॉग के लिए ऐसे तो क्वालिटी, खैर कंटेंट क्वालिटी के ऊपर नहीं जाते हैं, छोड़ देते हैं, फिर लंबा हो जाए। स्पीकर सही है, आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाएगा। स्टोरेज टाइप की बात करते हैं तो बहुत सही, U F S three point one, तो फास्ट रहेगा फ़ोन, स्नैपी रहेगा, आपको ऐप्स वगैरह ओपनिंग टाइम, स्टोरेज का जो भी काम होता है उसके साथ साथ और भी बहुत अच्छा पार्टनर आपको मिल जाएगा L P D D R five RAM के रूप में। और वर्चुअल रैम चार जी बी तक बढ़ा सकते हैं, क्योंकि उसमें चार जी बी लिखा हुआ था तो मैंने चार जी बी मेंशन कर दिया है।
सॉफ्टवेयर जो है वो एंड्रॉयड ट्वेल्व फनटच ओ एस ट्वेल्व के साथ मिलेगा। इनका कस्टम स्किन होता है, वीवो का ही है तो वीवो और आईकू समझ रहे हो ना, दोस्ती बनी रहे। थ्री पॉइंट फाइव एम एम ये अब इम्पोर्टेंट है। देखो अब ये कोई कोई लोग बोलते हैं कि इस सेक्शन का क्या काम रेडमी वाले वीडियो के नीचे था, तो रेडमी के फैंस कुछ समझते नहीं, उनको इतनी बड़ाई कर दो फिर भी। खैर three point five M M audio jack अब इसमें नहीं है, तो ये कॉलम का काम आ गया, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। फिंगरप्रिंट सेंसर इन डिस्प्ले मिल जाएगा, एमोलेड डिस्प्ले मस्त, तो इन डिस्प्ले दे रहे हैं, सही है। कार्ड स्लॉट भी नहीं है तो आप एक्सपैंड नहीं कर सकते स्टोरेज। अब ये बता दूं कि ये जो है ये अभी तक वीवो के ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आए डिटेल्स, लेकिन या आईकू बोल लो, आईकू के ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आए डिटेल्स, लेकिन ये iQOO नियो फाइव एस जैसा कि मैंने पहले बोला उसका डिटेल्स जो सारे आए हुए हैं वेबसाइट पे, उससे ये है कि उसमें ना three point five M audio jack है और ना कार्ड स्लॉट है। एक्स्ट्राज में आपको क्या क्या मिल जाएगा, इसमें ये लोग कुछ कुछ दे रहे हैं, मतलब रेडमी से लंबा लिस्ट पहली बार मुझे मिला है <laughs> तो ध्यान से देखो। इसमें आपको वेपर चेम्बर कूलिंग मिल जाएगी। उसके बाद एक इंटेलिजेंट डिस्प्ले चिप करके है, वो आईकू के पिछले साल के लॉन्चेज में भी सेवन वगैरह के टाइम में भी बहुत हाइप किया गया था उसको, तो अगर आप उस समय किसी अच्छे यूट्यूबर की वीडियो से समझ गए थे कि वो क्या है तो सही है। उसके बाद आपको एक अल्ट्रा गेम मोड मिलेगा, एक game mode, ultra game mode, और उसमें जो लीनियर मोटर से फोर डी गेमिंग वाइब्रेशंस होगा तो आपको रियल फीलिंग्स आएगी, <laughs> क्या आएगा पता नहीं। गेमर तो ऐसे भी मस्त फील में रहते हैं, लेकिन ठीक है भाई थ्री डी ले लो, फोर डी सॉरी। लॉन्च जो है वो ट्वेंटी थर्ड फरवरी को हो गई है, अभी तक लॉन्च ख़त्म हो गई है। Availability जो है वो अमेजोन पे और आईकू के ई स्टोर पे। अब देखो आईकू का ई स्टोर का लिंक क्या है, लिंक का क्या सीन है कि आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है, आपको आईकू के वेबसाइट पे जाना है, मतलब आईकू टाइप करना, आईकू इंडिया लिखना, आईकू इंडिया के वेबसाइट पे जाना, और वहाँ से जैसे आप किसी फ़ोन को सेलेक्ट करके प्री ऑर्डर या बाय now पे क्लिक करोगे तो वो सीधे आपको रीडायरेक्ट कर देगा। इसलिए आप आईकू के ई स्टोर पे फोकस मत करो कि उसका यू आर एल ढूंढना है, आईकू इंडिया लिखना, आईकू इंडिया के मेन वेबसाइट पे जाना, वहाँ से वो रीडायरेक्ट डायरेक्ट कर देगा, तो आपको भी टेंशन नहीं होगी। ठीक है, सेकेंड मार्च से आप प्री ऑर्डर ऑफर्स लिख के शो कर रहा था, तो सेकेंड मार्च से प्री ऑर्डर कर सकते हैं। Price की बात करते हैं और स्टोरेज वेरिएंट्स की, तो एट वन ट्वेंटी एट और ट्वेल्व टू फिफ्टी सिक्स दो वेरिएंट्स में अवेलेबल है। एट वन ट्वेंटी एट की जो Price है वो thirty three double nine zero है, यानी थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास, और ट्वेल्व टू फिफ्टी सिक्स की जो Price है वो thirty seven double nine zero है, यानी थर्टी एट थाउजेंड के आसपास।
Offers की अब बात करते हैं तो Offers ये अमेज़न वाले Offers हैं। आईकू के ई स्टोर पे अभी तक ये फ़ोन लिस्ट ही नहीं हुआ है, सोच लो। तो Offers भी उसके लिस्ट नहीं हुए, जबकि हो जाना चाहिए था। खैर आईसीआईसीआई के क्रेडिट कार्ड्स और क्रेडिट कार्ड ईएमआई पे, ईएमआई मैं बहुत ज़्यादा प्रेफर नहीं करता हूँ क्योंकि यूजुअली वो नहीं होता है ज़ीरो परसेंट पे। तो आईसीआईसीआई क्रेडिट और क्रेडिट कार्ड ईएमआई पे आपको फ्लैट थ्री थाउजेंड ऑफ मिलेगा, मतलब कुछ ये नहीं कुछ वो नहीं, तो लगभग वो थर्टी वन थाउजेंड से आपका फ़ोन इफेक्टिवली स्टार्ट हो जाएगा। उसके अलावा अगर आप एक्सचेंज करते हो कुछ तो आपको एक्स्ट्रा थ्री थाउजेंड ऑफ मिलेगा। ये सब अमेजोन के Offers में बता रहा हूँ अभी। तो आपको एक्स्ट्रा थ्री थाउजेंड ऑफ मिलेगा आपके फ़ोन के वैल्यू के ऊपर। मान लो कि आपका कोई पुराना फ़ोन पाँच हज़ार का है तो वो फाइव प्लस थ्री आठ हज़ार का वैल्यू आपको मिल जाएगा फ़ोन पे। और no cost E M I leading banks पे अप टू ट्वेल्व मंथ्स। तो ठीक है, बजा, बजाज का जो फिनसर्व कार्ड है या क्या उसको बोलते हैं, no cost E M I card की ज़रूरत नहीं है। लीडिंग बैंक्स के क्रेडिट और डेबिट कार्ड पे आपको up to twelve months no cost E M I मिल जाएगी। तो अगर आपको ई एम आई ही लेनी है, नो कॉस्ट ई एम आई लेना, कैलकुलेशन कर लेना मेरे हिसाब से क्या सस्ता पड़ेगा, उसके तरफ जाना अगर आपको ई एम आई या ब्रेकअप में ही लेना है। बेसिकली यही सीन है। तो चलो फिर इतना ही था। और ठीक है, मतलब थर्टी के रेंज में तो मस्त ही लग रहा है फ़ोन। और iQOO 9 से बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है, अगर आपने देखे होंगे स्पेक्स iQOO 9 के वीडियोस अगर देख लिए होंगे तो काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता है और Price में डिफरेंस सिग्निफिकेंट है। तो iQOO ही लेना था ऐसा ही कुछ, तो iQOO 9 के जगह iQOO 9 हो सकता है आपको थोड़ा महंगा लग गया हो, तो ये ट्राई कर सकते हो या Price ड्रॉप का इंतज़ार कर सकते हो। Price ड्रॉप iQOO के फ़ोन्स पे ज़बरदस्त होते हैं, तो वो आपके ऊपर है। चलो फिर बाय।